नमस्कार दोस्तों, पिछले क्लास में हमने production function के क्लास को स्टार्ट किया था और बेसिक तौर पे production function को समझा था कि बेसिकली production function होता क्या है या फिर production होता क्या है। साथ ही पिछले क्लास में हमने आपको आइसोक्वांट के बारे में भी समझाया था। आज के इस क्लास में हम कुछ और चीज़ें डिस्कस करेंगे, जैसे कि आज हम short run production function के बारे में आपको बताएंगे। Short run production function क्या होगा आज के इस वीडियो में आपको अच्छे तरीके से समझ आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जब भी आप किसी चीज़ का production करते हैं, जब भी आप किसी चीज़ का production करते हैं तो इसमें आप कुछ इनपुट्स को लग, लेते हैं। अब हम मान के चलते हैं कि हम दो इनपुट्स को लेते हैं, एक आपका लेबर हो गया और दूसरा आपका कैपिटल हो गया। पहला लेबर हो गया, दूसरा कैपिटल हो गया। अब अगर हमें production को इंक्रीज करना है तो हम लेबर एंड कैपिटल में इंक्रीमेंट करेंगे तो हमारा production इंक्रीज होगा या हमारा आउटपुट इंक्रीज होगा। लेकिन यहां पर production function दो टाइप का होता है, एक होता है शॉर्ट रन, एक होता है short run production function and दूसरा होता है long run production function. ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। अब जो short run production function होता है इसमें दोनों इनपुट्स इंक्रीज नहीं होता, कम से कम एक इनपुट फिक्स रहेगा। ठीक है, कम से कम एक इनपुट फिक्स रहेगा और दूसरा जो है हम वेरिएबल रख सकते हैं। जैसे कि शॉर्ट रन में यहां मैं लिख देता हूं one input fix and other other variable रहेगा। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। लेकिन जैसे हम लॉन्ग रन में आएंगे तो हमारे बोथ इनपुट हमारे बोथ इनपुट वेरिएबल हो जाएंगे। ठीक है, इतनी चीजें आपको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब भी short run production function में हम कम से कम एक इनपुट को फिक्स रखेंगे और वेरिएबल बाकी जितने रहेंगे वो वेरिएबल रहेंगे, जबकि लॉन्ग रन में सबके सब इनपुट वेरिएबल हो जाएंगे, यानी आपके पास पूरी स्वतंत्रता होगी, आप लेबर को बढ़ा घटा सकते हो, कैपिटल को बढ़ा घटा सकते हो अपने आउटपुट को चेंज करने के लिए, अपने production को बढ़ाने घटाने के लिए। लेकिन शॉर्ट रन में ये आप नहीं कर सकते हो क्योंकि यहां पर एक आपका जो इनपुट है वो फिक्स रहेगा। चलिए इसको और थोड़ा सा डिटेल में समझने का प्रयास करते हैं। तो समझिएगा, जैसे मान लीजिए आपको production करना है आलू का, आपको आलू का production करना है, ठीक है, आपको आलू का production करना है। अब आलू के production के लिए हम मान के चलते हैं, एक तो आपको लेबर की जरूरत पड़ेगी, एक तो लेबर की जरूरत पड़ेगी, एक कैपिटल की जरूरत पड़ेगी। कैपिटल का मतलब आप लैंड से ले सकते हैं, जहां पे आप आलू लगाते हैं तो आपको कैपिटल की जरूरत पड़ेगी। अब हम शॉर्ट रन की बात कर रहे हैं, शॉर्ट रन की बात कर रहे हैं तो कैपिटल जो हमें लेना है वो रहेगा फिक्स्ड, फिक्स्ड यानी आपके पास शॉर्ट रन में कैपिटल फिक्स्ड है। आप यहाँ आलू की जगह पे कोई और भी एग्जांपल ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम आलू ले लिए हैं। जैसे मान लीजिए आप स्टील या आपको लोहे का उत्पादन करना है तो आप कुछ भी ले सकते हो, लेकिन एक इनपुट यहाँ पे हम फिक्स मानेंगे। शॉर्ट रन में एक हमारा इनपुट फिक्स रहेगा, इसको हम बढ़ा घटा नहीं सकते हैं। लेकिन जो दूसरा हमारा है लेबर, ये हमारा रहेगा वेरिएबल, ये हमारा रहेगा वेरिएबल, ठीक है, इसको हम चेंज कर सकते हैं। मैं और अच्छे से आपको समझाने के लिए आलू की जगह पे आप ले लीजिए सिर्फ एक, एक मशीन ले लीजिए, एक मशीन ले लीजिए जो, जो क्लोथ का production करती है। एक मशीन ले लीजिए जो क्लोथ का production करती है, जिसमें कैपिटल लगा हुआ है जो कि फिक्स है, हम उसे बढ़ा नहीं सकते हैं। यानी जितनी मशीनें लगी हैं, जैसे मान लीजिए अभी दस मशीन लगी है, अभी दस मशीन लगी है, हम इसे बढ़ा घटा नहीं सकते हैं शॉर्ट रन में, और लेबर को हम बढ़ा घटा सकते हैं, ठीक है। पहले मान लीजिए आपके पास एक लेबर था, अब जब आपके पास दस मशीनें लगी हैं, एक लेबर था, इसका मतलब यह है कि मशीन का सही ढंग से यूटिलाइज नहीं, अब सही ढंग से यूटिलाइजेशन नहीं हो पा रहा, आप यूटिलाइज अच्छे से नहीं कर पा रहे हो। इसका मतलब ये है कि अगर एक लेबर है और आपके पास दस मशीन है तो production आपका एक यूनिट हो रहा है, production आपका एक यूनिट हो रहा है, क्योंकि एक लेबर की कैपेसिटी ही एक मशीन चलाने की है, वो भी अच्छे से नहीं चला पाएगा, तो कम से कम एक यूनिट ही वो production कर पा रहा है एक दिन में। लेकिन अब क्या है कि शॉर्ट रन की बात है तो कैपिटल तो आपका फिक्स है, अभी कैपिटल आपका फिक्स है, लेकिन लेबर आपका वेरिएबल, तो लेबर आप चेंज कर सकते हो। तो मान लीजिए आपने दो लेबर कर लिया, दस मशीन है, तो अब यहाँ पे production आपका दो यूनिट हो गया। ऐसे तीन लेबर करेंगे, दस मशीन है तो production आपका तीन यूनिट हो गया है, क्योंकि अब तीन मस, अब जो तीन मशीन है वो बिजी हो जाएगी। ऐसे ही करके अगर आप दस लेबर कर लेंगे तो दस मशीन है और दस यूनिट का आपका production हो गया, दस यूनिट का production हो गया। अब हम ये मान के चलते हैं एक मशीन को एक लेबर को ही यूज करना है, उस पर मल्टीपल लेबर नहीं रहेंगे, ठीक है। तो अब दस मशीन है, दस लेबर है और दस यूनिट का production हो रहा है। अब मैक्सिमम कैपेसिटी आप यूज कर रहे हो। अब मान लीजिए आपने ग्यारह लेबर करेंगे दस मशीन ही है तो production आपका बढ़ेगा नहीं, दस यूनिट ही रहेगा। पता चला बारह लेबर आप कर दिए, दस मशीन है तो हो सकता है कि यह जो है आपका नौ यूनिट हो जाए। अब आप कहेंगे कि ये कम क्यों हो रहा है? क्योंकि आप ये देख रहे हैं कि मशीन दस है लेकिन लेबरों की संख्या लगातार बढ़ रही है। तो जब लेबर बहुत ज्यादा हो जाएंगे तो वो काम उतने मन से नहीं करेंगे, वो कहेगा तुम करो, वो कहेगा तुम करो, आपस में बातें करेंगे। तो ऐसे करके वो काम जो production अच्छा हो रहा था, जो प्रोडक्टिविटी बहुत अच्छी थी, वो धीरे-धीरे डिक्लाइन होने लगेगी। ठीक है, तो एक लेवल से ज्यादा अगर हम किसी वेरिएबल को बढ़ाएंगे और दूसरा वेरिएबल फिक्स रहेगा, दूसरा इनपुट फिक्स रहेगा और एक इनपुट को अगर हम बढ़ाएंगे तो प्रॉब्लम होगी। ठीक है, तो प्रॉब्लम होगी, आपके आउटपुट में धीरे-धीरे कमी आने लगेगी। और ज्यादा आप लेबर बढ़ाएंगे, हो सकता है कि आपका production और ज्यादा कम हो जाए। तो एक समय तक तो आपको इंक्रीजिंग रिटर्न मिलेगा, यानी आप दे, आप देख रहे हैं जैसे जैसे लेबर बढ़ा रहे हैं आपको बहुत ज्यादा रिटर्न मिलता जा रहा है, लेकिन एक समय तक ही रहेगा, उसके बाद कांस्टेंट हो जाएगा और फिर एक समय के बाद आपका रिटर्न घटने लगेगा। तो ये आपका short run production function है। शॉर्ट रन में यही बातें बताई गई हैं कि शॉर्ट रन में किस तरीके से एक, एक एंटरप्रेन्योर किस तरीके से production करता है, किस तरीके से मशीनों का और लेबर्स का यूज करता है और अपना production करता है। अब आप अच्छे से समझ गए होंगे कि short run production function होता क्या है। अब यहां पर long run production function के बारे में एक बार थोड़ा सा मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूं, फिर आगे हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। Long run production function में पहले मान लीजिए आप क्लोथ का production कर रहे हैं, पिछला एग्जांपल जो हमने लिया था, ठीक है, इसमें हमने क्या किया, हमने लेबर लगाया एंड हमने कैपिटल लगाया। पिछली बार आपने देखा था कि कैपिटल आपका फिक्स था और लेबर आपका वेरिएबल था, लेकिन इस वाले केस में दोनों हमारा वेरिएबल रहेगा, दोनों हमारा वेरिएबल रहेगा, यानी हम चाहें तो लेबर में भी चेंज कर सकते हैं, चाहें तो कैपिटल में भी चेंज कर सकते हैं, हमें पूरी स्वतंत्रता है, क्योंकि लॉन्ग रन में सारी जितनी चीजें होती हैं सब कुछ चेंज किया जा सकता है, क्योंकि एक, एक लंबा टाइम पीरियड होता है तो बंदे के पास इतना पैसा भी होता है कि वो चाहे तो पूरा का पूरा और मशीनें लगा सकता है, ठीक है, या फिर हो सकता है और वेयर हाउस खोल दे और बहुत सारी चीजें कर सकता है, तो उसके पास पूरी स्वतंत्रता होती है। तो long run production function ये बताता है कि आप इनमें से किसी को भी चेंज कर लोगे। अब पहले की तरह मानते हैं कि हम 10 यूनिट लेबर लगाए थे और हमारा यहाँ एल लिख लीजिए, 10 यूनिट लेबर हमने लगाया था, 10 यूनिट मशीन थी और production हमारा 10 यूनिट क्लोथ का हो रहा था, ठीक है। जैसे हमने 11 यूनिट लगाया तो production आप देख रहे हैं कुछ बढ़ा नहीं, 12 यूनिट में production धीरे धीरे कम होने लगा, क्योंकि लेबर आपस में बातें करने लगे, मशीनों की संख्या लिमिटेड थी। लेकिन लॉन्ग रन में क्या होगा कि वह अगर 11 लेबर करेगा तो उसके पास पूरी स्वतंत्रता है कि वो 11 मशीन भी कर ले। तो जैसे 11 लेबर 11 मशीन होगा तो production भी आपका इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, 11 यूनिट हो जाएगा। ऐसे अगर ये 15 लेबर कर लेगा तो मशीन भी वो 15 कर सकता है और production भी उसका 15 हो सकता है, ठीक है, 15 यूनिट हो सकता है। तो इस तरीके से long run production function में एक व्यापारी के पास या एक कैपिटलिस्ट के पास पूरी स्वतंत्रता होती है, पूरी आज़ादी होती है कि वह लेबर एंड कैपिटल को अपने हिसाब से चेंज करके, मॉडिफाई करके अपने production को इंक्रीज कर ले। आगे हम कल के वीडियो में कुछ और चीजें इसके बारे में समझने का प्रयास करेंगे। तो अगर आपने पिछले क्लासेस को नहीं देखा है, आपको चैनल पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, प्लेलिस्ट पे विजिट करके आप जरूर देख लीजिएगा, आपके बड़े काम की क्लास है और बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। उसमें हमने कंज्यूमर बिहेवियर पूरा कंप्लीट करवा दिया है, साथ ही production, अब हम production function आपको पढ़ा रहे हैं, आगे हम कॉस्ट function के बारे में पढ़ाएंगे, तो सारी चीजें धीरे-धीरे कंप्लीट करेंगे। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।